नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल कीज to success में। आज हम jail police के सिक्स दिसंबर का जो 2015 का जो पेपर था हिंदी का, उसका एनालिसिस करेंगे। आइए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, रसों को उदित और उद्दीप्त करने वाले सामग्री कहलाती है। विभाव, अनुभाव, आलंबन, उद्दीपन। क्या कहलाएगा? विभाव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपसर्ग की कितनी विशेषताएं होती है? दो, तीन, चार, एक। कितनी होती है? तीन होती है। पहले क्या होगी? जो वह उपसर्ग जो शब्द में लगकर उसके अर्थ को परिवर्तित कर देता है, ठीक है, बदल देता है, परिवर्तित कर देता है। और दूसरा क्या हो जाएगा? जो अर्थ को उलट देता है। तीसरा क्या हो जाएगा? जो तीसरी है, जो शब्द के अर्थ में परिवर्तन तो नहीं करता लेकिन उसके मूल अर्थ के आसपास होता है, मूल अर्थ के आसपास होता है, आस पास होता है। इसका प्रधन बल क्या हो जाएगा? प्रबल। अर्थ को उलट कर देने वाला उपसर्ग क्या हो जाएगा? अधन सत्य। क्या हो जाएगा? ये असत्य हो जाएगा, ठीक है। और तीसरा क्या है? तीसरा है जो अर्थ में तो कोई परिवर्तित नहीं करता है लेकिन उसका उसके अर्थ के आसपास होता है, जैसे विशुद्ध, क्या हो जाएगा? यह विशुद्ध हो जाएगा, ठीक है। इसने अर्थ में परिवर्तन भी नहीं किया और उसे उल्टा भी नहीं है, बल्कि उससे उसके आसपास ही है। क्वेश्चन है, तत्सम शब्द का चयन कीजिए। कलेश, कोयल, कुटी, कोना। क्या हो जाएगा? तत्सम शब्द कुटी हो जाएगा। कुटी का तद्भव क्या होगा? कुटिया होगा। बाकी जो शब्द दिए हुए वो सबके दिए हुए हैं, तद्भव दिए। कलेश का क्या हो जाएगा तत्सम? क्लेश, यादा का है। कोयल का क्या हो जाएगा? कोकिल। और कोणा का क्या हो जाएगा? कोण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठकुरोती में प्रत्यय है ओटी, ओती, अति, ई। क्या हो जाएगा सही आंसर? ओती। क्या हो जाएगा यह? ठाकुर धन ओती। ठीक है दोस्तों, ठाकुरती। हिंदी में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी होती है? नेक्स्ट क्वेश्चन, बावन सही आंसर है। कैसे हो जाएगा? तेरह, पैंतीस, चार। चार संयुक्त व्यंजन होते हैं, पैंतीस व्यंजन होते हैं और तेरह क्या होते हैं? स्वर होते हैं। चार संयुक्त व्यंजन के एग्जाम्पल लिख के बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न विकल्पों में से कौन किसी एक की वर्तनी शुद्ध है, चयन कीजिए। कवित्री, कवित्री, कवि यत्री, कव इत्री। क्या हो जाएगा सही आंसर? कव इत्री।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न विकल्पों में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। हाँ, उसने हमारे यहाँ मिठाई और दही खाया, उसने हमारे यहाँ मिठाई और दही खाई, उसने हमारे यहाँ मिठाई और दही खाए, उसने हमारे यहाँ मिठाई खाई और दही खाए। क्या हो जाएगा सही आंसर? उसने हमारे यहाँ मिठाई खाई और दही खाया हो जाएगा। संज्ञा का उदाहरण है, आप संज्ञा संबंधित जो भी अशुद्धि है, वाक्य संबंधी अशुद्धि, उसे देख लेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्य के लिए उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से वाक्य के प्रकार का चयन कीजिए। चलित, चलिए अब यहाँ से चला जाए। ऑप्शन है कर्तवाच्य, कृतवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य, संयुक्त वाक्य। क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? भाववाच्य। क्यों होगा? क्योंकि जिस वाक्य में क्रिया की प्रधानता होती है वहाँ कौन सा वाक्य होता है? भाववाच्य होता है। तो यहाँ पे कौन सी क्रिया की प्रधानता है? चलिए से कौन सी क्रिया बनेगी? चलना। और जिसमें कर्ता की प्रधानता होती है, जिसमें कर्ता की प्रधानता होती है वो कर्तवाच्य, और जिसमें कर्म की प्रधान होती है, प्रधानता होती है वो कर्मवाच्य होता है। आमिष का विलोम है, ऑप्शन क्या है? आमिष, आमिष, निर्विध, निर्मिष। क्या हो जाएगा? आमिष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपाधि और उपाधि शब्द युग्म का सही अर्थ का चयन करना है। क्या क्या ऑप्शन है? उपद्रव, उद्दंड, उपद्रव, खिताब, पद, पाद, पद, उपद्रव। क्या हो जाएगा सही आंसर? पद और उपद्रव। किसी प्रकार की उपाधि होती है और इस उपाधि का अर्थ होता है उपद्रव करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस संज्ञा में, जिस संज्ञा से व्यक्तियों या वस्तुओं की पूरी जाति का बोध होता है कहलाती है। भाववाचक, समूहवाचक, जातिवाचक, द्रव्यवाचक। क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? जातिवाचक। जाति का जो बोध कराती है वह जातिवाचक कहलाती है। जैसे एग्जाम्पल क्या होगा? मनुष्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, आद्यांत में संधि होगी। ऑप्शन छोड़ दीजिए, इसे सॉल्व करने की कोशिश करिए। आदि धन अंत क्या होगा? आद्यांत होगा। इसमें ई और इसका अ स्वर मिलकर के क्या हो रहा है? या बन रहा है। और य, र और व किसकी पहचान है? यन संधि की। ऑप्शन आंसर क्या हो जाएगा? यन संधि। अगला क्वेश्चन है, जिस सामासिक पद में उत्तर पद की प्रधानता होती है उसे कौन सा समास कहते हैं? कौन सा समास हो जाएगा? द्विगु समास। ठीक है दोस्तों, अवयवी भाव, अवयवी भाव में पूर्व पद प्रधान होता है या अवयव होता है। कर्मधारय में क्या होता है? पहला पद क्या होता है? विशेषण होता है, और दूसरा पद क्या होता है? विशेष्य होता है। तत्पुरुष समास क्या में क्या होता है? दूसरा पद प्रधान होता है। ठीक है दोस्तों, एग्जाम्पल देख लेते हैं। तत्पुरुष का शरणागत, कर्मधारय का नीलकंठ, अव्ययीभाव का यथा शक्ति। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्न प्रश्न के शब्द युग्म के विकल्पों में से सही अर्थभेद का चयन कीजिए। असन और आसन ने दिया हुआ है, ये असन को आसन भी हो सकता है, ये आसन आसन ही होना चाहिए। ऑप्शन क्या है? सीट भोजन, वस्त्र भोजन, भोजन निकट, आसन आराम। क्या हो जाएगा? भोजन और निकट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्सर्ग में उपसर्ग है, क्या हो जाएगा? इसे अलग अलग करके देख लीजिए। उत धन सर्ग, क्या हो जाएगा? उत्सर्ग। तो आंसर क्या, इसका आंसर क्या हो जाएगा? उत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित तत्सम तद्भव में से कौन सा विकल्प अशुद्ध है? लवण, नोन, वत्स, बच्चा, वर्षा, बरखा, इनमें से कोई नहीं। क्या हो जाएगा सही आंसर? इनमें से कोई नहीं। लवण का नोनी होता है, अर्थात क्या होता है इसका अर्थ? नमक। वत्स का बच्चा होता है, वर्षा का बरखा ही होता है, सही है। बाकी अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कृत प्रत्यय से बना हुआ है? कृपालु, ऊँटनी, लुटेरा, मिलाप। क्या हो जाएगा? लुटेरा। इसमें क्या हो जाएगा? लूट धन एरा। यहाँ पे लूट क्या है? क्रिया है या धातु शब्द है। जो धातु शब्द में जो प्रत्यय लगता है वो क्या होता है? कृत प्रत्यय होता है। त वर्ग की ध्वनियों का उच्चारण स्थान बताइए। नासिक्य, दंत्य, मूर्धन्य, तालव्य। क्या हो जाएगा इसका? दंत्य। ठीक है, जो त वर्ग होता है वो दंत्य होता है। नासिक का क्या होता है? हिंगा, इया, न न, म, ये नासिक है। मूर्धन्य क्या हो गया? ट वर्ग हो गया। और तालव्य क्या हो गया? च वर्ग हो गया। निम्न में से कौन सा एक युग्म विपरीतार्थक नहीं है या विलोम नहीं है? ठीक है, ऑप्शन देख लेते हैं। निर्गुण दुर्गुण, निर्जीव सजीव, तरल ठोस, ज्वार भाटा। क्या हो जाएगा सही आंसर? निर्गुण दुर्गुण। निर्गुण का क्या होगा? सगुण होगा, ना कि दुर्गुण होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्न शब्द युग्म के विकल्पों में से कोई एक युग्म सही नहीं है, गलत युग्म का चयन कीजिए। सुधी सुधी, सिर हल, सखी सखी, सवा सवा। क्या हो जाएगा सही आंसर? सवा हल। सिर हल। शब्द युग्म कैसे बनेगा सिर का? सिर और सिर। ये सिर का अर्थ क्या होता है? जो आप सभी के पास है, मस्तिष्क। ठीक है दोस्तों, सुधी का अर्थ और ये सुधी का अर्थ क्या हो जाएगा? सुधी का, ये वाली सुधी का अर्थ हो जाएगा समझदार, और ये सुधी का अर्थ हो जाएगा, का अर्थ क्या हो जाएगा? स्मरण, और सुधी का अर्थ क्या हो जाएगा? समझदार। सखी और सखी का क्या अर्थ हो जाएगा? सहेली और सहायिका। सखी और सखियाँ मतलब कलियाँ, गीतों की जो कलियाँ या रेलियाँ होती वो। सवा और सवा का अर्थ क्या हो जाएगा? सवा का अर्थ हो जाएगा चौपाई, सवा, ये सवा का अर्थ हो जाएगा चौपाई, और सवा का अर्थ हो जाएगा सुबह की हवा।
हवा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन देख लेते हैं। समुच्चय का विच्छेद होगा। समधन उच्चय, समधन उतधन चय, समुच्च धन चय, समोधन उच्चय। क्या हो जाएगा सही आंसर? समधन उतधन चय। वर्ण विच्छेद है ये, बहुत आसान है, आप सभी कर लेंगे इसे आसानी से। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। विषधर का समास, विषधर किस समास का उदाहरण है? ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? बहुव्रीहि, बहुत आसान है। क्या हो जाएगा? शिव भगवान जो विष को धारण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहाँ एक ही शब्द के अनेक अर्थ निकलते हैं वहाँ कौन सा अलंकार होता है? श्लेष अलंकार होता है। बहुत आसान क्वेश्चन है। आ, इसका एग्जाम्पल आपको पता होगा, रहीमन पानी रखिए, बिन पानी सब सुन, पानी गए ना उबरे, मोती मानुस चुन। अगला क्वेश्चन है, जहाँ रूप रंग और गुण की समानता के कारण किसी वस्तु को देखकर संदेह होता है वहाँ कौन सा अलंकार हो जाएगा? संदेह अलंकार। ठीक है, और जहाँ प्रस्तुत को देखकर अप्रस्तुत की भ्रांति हो वह कौन सा अलंकार हो जाएगा? भ्रांतिमान अलंकार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अरण्य का पर्यायवाची क्या होगा? आप सभी को पता होगा, वन होगा। ठीक है, पादप, वन, पादप और क्या हो जाएगा? विटप भी हो जाएगा। ठीक है, और उपवन का क्या हो जाएगा? उपवन का क्या अर्थ होता है? बाग या उद्यान, बगीचा। कतार का क्या हो जाएगा? श्रेणी या श्रृंखला। और करतार का अर्थ क्या हो जाएगा? विधाता या ईश्वर। ठीक है दोस्तों, मेह बरसना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? अमृत रचना, आग बरसना, वर्षा होना, बादल पड़ना। क्या हो जाएगा सही आंसर? वर्षा होना। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबको समान समझना निम्न में से किस मुहावरे का अर्थ है? ऑप्शन है अड़ंगा लगाना, अकल का दुश्मन होना, एक एक कोना देखना, इनमें से कोई नहीं। क्या हो जाएगा इस आंसर? इनमें से कोई नहीं, क्योंकि इसके लिए मुहावरा क्या हो जाएगा? जो एक आंख से, एक आंख से देखना। बाकी के ऑप्शन देख लेते हैं। अड़ंगा लगाना का अर्थ क्या हो जाएगा? बाधा डालना। अकल का दुश्मन होना का अर्थ क्या, अर्थ क्या हो जाएगा? बेवकूफ़ी से काम करना, बेवकूफ़ी से काम करना। ठीक है, एक एक कोना देखने का अर्थ क्या हो जाएगा? कोई कसर ना, कोई कसर ना छोड़ना। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। खग जाने खग की भाषा लोकोक्ति का सही अर्थ बताना है। पक्षियों की भाषा जानना, समान प्रवृत्ति वाले एक, एक वाले ही एक दूसरे को समझते हैं। अब पक्षी अपनी भाषा स्वयं समझते हैं, पक्षियों की तरह बोलना। ऑप्शन आंसर क्या हो जाएगा? समान प्रवृत्ति वाले एक दूसरे को समझते हैं। नेक्स्ट सेकंड लास्ट क्वेश्चन क्या हो जाएगा? चोर चोर मौसेरे भाई लोकोक्ति का सही अर्थ बताइए। सब चोर समान होते हैं, एक पैसे वाले आपस में नाता जोड़ लेते हैं, चोरों की माताओं के स्वभाव एक से होते हैं, चोरों की रिश्तेदारी का भरोसा होता है। क्या हो जाएगा सही आंसर? एक पैसे वाले के आपस में नाता जोड़ लेते हैं। लास्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक प्राचीन संप्रदाय कौन सा है? रति, रस, वक्रोक्ति, अलंकार। क्या हो जाएगा आंसर? रति और वक्रोक्ति तो होगा नहीं। रस और अलंकार दो संप्रदाय होते हैं जिसमें रस पुराना है और अलंकार बाद का है। तो प्राचीन कौन सा हो जाएगा? रस। हमारा वीडियो यहीं समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और आप ज़रूरतमंदों तक पहुँचाएँ ताकि वो लोग अपना सपना साकार कर सकें। धन्यवाद।